हलो फ्रेंट्स वागत है आप सबका मेरे चैनल पर इजी कोकिंग दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं एक प्राउंस की ग्रेवी जिसे आप चिली भी बोल सकते हो प्राउंस ड्राइ बोल सकते हो बहुत अच्छी ग्रेवी है यह बहुत स्वाधिश लगती है जो आप राइस के सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों इसके लिए मैंने लिए हैं एक ओन्में एक टोमैटो चार पास रसंद की कल्या थोड़ा सा अद्रग और एक निर्थार मिर्च मैंने यह फ्रिक्टी ग्राम दपर 250 ग्राम स्प्राउंस होंगे अच्छी तरह से बोल लिया है अच्छी तर काला दुट क्या पोगे आई दो उसमें एक ब्लाइक अलो थ्रेड होता है वो निकालना पर देया आख यहां पर मैंने लिया है अब टेबल स्पूम नमक और इसमें जाएगा हाफ टेबल स्पूम गरब मसाला दोस्तों उसके बार में टानूंगी हाफ टेबल स्पूम हाफ आफ टेबल स्पूम हाफ टेबल स्पूम और जरा साथ ग्रीन चिली पाउडर लिया है दोस्तों मैंने यहां पर इसमें जाएगी थोड इसी हल्वी लगब वान फूर्थ टेबल स्पूम यहां पर टालेगी हम लोग हल्वी तो इसको अच्छी तरह से हम लोग मिक्स कर दें अच्छी तरह से अपिसे रखना है साइब में तक हम लोग थोड़े देर के बाद रूस कर सके ऐसा कोई डूरेशन टाइम में है नाइनेशन का आप तस्वान के रखिए तो बहुत है तो अब हम लोग में कडाई रखती है गैस पे मैं गैस ओन कर लेती है तोड़े कडाई जैसे ही वे गरम हो जाती है दोस्तों हम लोग इसमें एड़ करेंगे 4 टेबल स्पून आप कॉम साभी और अपने साफ से यूज कर लेना और का वैसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है जो भी कुकिंग और आप डेली के लिए यूज करते हैं वह यूज कर लेना दोस्तों तो अटो जो टूरा सा गरम होने देजों ऐसी हो जैसे ही गरम हो जाता है दोस्तों हम लोगवेत्स कर दोस्तों अच्छी तरह से प्राय करना है थो बहूट अच्छी तरह से मात बढने वाली हैं हम लोग ने इसमें ग्रेवी के लिए कुछ सेपरेटली कोकनट या यूज नहीं किया है हम लोग जो ग्रेवी बनाने गाले हैं वो ओनियन टोमेटो की ही बनेगी तो इसलिए आपको पॉनियन को बहुत अच्छी तरह से मतलब पकाना है उसको पूरा मेल्ट हो जाना है दोस्तों अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसको धक्के रख देंगे पकने के लिए दखमे के बाद हमें थोड़ी थोड़ी देर बाद इसे इखलाते रहना है मेले तो वह नीचे से लग जाता है क्योंकि हमने तेल भी जादा यूजने किया है तो इसको हम भी थोड़ी थोड़ी देर बाद इसे इखलाते करते रहें दोस्तों अभी हम देख लेते हमारा और यहन हमें चलिए उतना पग्या आई देखो और यहन हमारा जितना मतलब चाहिए उतना पग्या है इस स्टेज पर हम लोग उसमें एड करेंगे दोस्तों जरा सी मतलब हाफ देबल स्पून अग्रग लशन की पेस्ट दोस्तों प्लीज आप अगर आपके पास नहीं है अग्रग लशन की पेस्ट तो आप घर पे बना सक जुष नहीं आता है वो टेस नहीं आता है तो कभी भी आपको अशी में भी नहीं अगर अगर लशन यूज करें तो एट लीजिए इसे एक प्रष थोड़ा कर दिजिए अगर आप ऐसे ही डालेंगे तो उसका उतना सुआध नहीं आएगा वह डिश का तो आम लोग अभी डाली है दो हरी मिंच इसको भी अच्छी तरह सफ्राइब कर लेते हैं आप देख सब्सक्ते हो मैं इसमें जादा यूज नहीं किया है दोस्तों दोस्तों बहुत लोग अधरग लसन की पेस जो पहले डाल देते हैं लेकिन मुझे बो नहीं पैसन मैं ऑनियन के बाद अधरग जलती नहीं है और अच्छी पख जाते हैं तो हम लोग अभी उसमें एड करें हैं टोमेटो जो मैंने वन टोमेटो दिया था वह अभी अधर करेंगे हम लोग ऑनियन को बहुत अच्छी तरह से पताना है मैंने हाप टेबल स्पून इसमें नमग डाल दिया है ताकि उससे व बारी-बारी ओपन करकि उसे पखाते रहेंगी हैंग topic है हुँ हुँ हा मैं हम अंक हमें टोमेटो को बहुत अची तरे से टांसे मितों पना है केसे पता चलता है टोमेटोका चिल का अलब हो блиn तो पता चलता है कि टमेटो मैंने पख गया और आपको फोड़ा फोड़ा सा मेश करता है अबी मैंने उसमें फोड़ा पनी में पानी डाल वी म्हाइब थे सמׯह dirk । पामेटो मैं थीफ करते हो थोड़ा से rijल-डल्ड पानी में कर दो कि अबहुत अच्छी तर से पकाना है कि इसमें पाणी अभी तालने की जोर्ड़त नहीं है पूरा जो है अप्राउन से अपना पाणी अभी छोड़ेगा अब शुद्धी पथ जाएगा हमें सिर्धी अच्छी सारा चुछ पकाना है जीज बोलना पूरी हुए तो यह स मतलब पकाएंगे बंद करके इसे अच्छी तरह से हमें पकाना है देख सकते हो आप पानी इसको बहुत अच्छा चूट रहा है यह पानी छोट रहा है तो वैसे हमें बारी बारी इसे पकाना है आप पकाना है देख सकते हैं पकाना है तो थोदो तो में इसमें पानी आड़ करने हैं तो अभी इसमें पानी आड़ करना है जाल के साथ खानी है तो मुझे थोड़ा इसमें यह ग्रेवी तैप में चाहिए तो मैं थोड़ा जादा पानी एड़ करूँ आपको अगर चाहिए तो आप कम भी पानी एड़ कर सकते हो और इसे हम लोग धिनी आज पे पकाएंगे विए देखिए यह पक गया है मैं थोड़ सब्सक्राइब कर सकते हैं तो लग्री चाहिए तो लाइफनी एंग्लास पाई उसमें डाले और अच्छी तरह से उबाले इसका पूरा जो जूस है ब्राउंस का वह पानी के साथ मिक्स होना चाहिए और आपको बहुत अच्छी एक ग्रेवी मिलना चाहिए तो हम लोग बहुत सिंपल है दोस्तों बहुत अच्छी लगी है और मेरी जो रेसिपीज है दोस्तों बहुत अच्छी लगी है और मेरी जो रेसिपीज है दोस्तों सारी बिगनर्स के लिए है दोस्तों कि मैं भी एक्सपर्ट में हुआ है रेसिपीज में सच्छी बोलो तो एक्सपर्ट म और कुछ डाल के धुनिया पाउदर या बहुत कुछ बाल सकते हो इसमें उसे और बहतर बना सकते हो लेकिंगे एक सिंपल जिसको खाना पकाना अभी तक नहीं है आता उसके लिए रेसिपी है दोस्तों तो ये हमारी बन मतलब अभी 90% की हो गई है इसको थोड़ा और उबालन कर दोस्तों कितने अच्छी ग्रेवी बनी है ये ये मुझे इतने कंसिस्टेंसी बहुत है दोस्तों तो दोस्तों मैं इक चीज बताना चाहूंगी कुरोई करते स्टी सुछी परफ़ेक्ट नहीं कर दोस्तों है को आपने स्वाद के अनुसार हमें अगर हमें जयादान अम्क चीजए तो हमें लोग टेस्ट करके इस में नमाक एड़ कर सकते हैं मेल्च ए अथिते अनुआ अब भी रेसिपी परक्ट नहीं होती और हम लोग इसमें यह मैंने धिमया कपत्ता भी डाल दिया है इसमें ये बहुत अच्छा टेस्ट देगा हुमारी दुश को देख के यह इतना टेस्टी लग रहा है आपको पता चल गया होगा बहुत अच्छा लगता है दोस्तों ये आप देखने हो वो बहुत सिंपल है यह ग्रेवी सिर्फ दो लोगों के लिए बने हैं दोस्तों वह भी एक टाइम के लिए अगर आपको ज्यादा लोग है तो आपको ज्यादा बनानी पड़ेगी तो यह हमारी डिशज रिड़ी है दोस्तो अभी मैं इसको कतोरी में निकाल देती हो आपके डेख सकते हो मैंने गज़ादा पासे डारे भी नहीं किया है ग्रेवी मेरी बहुत ठीक भी है क्लोज व्यू आपको ज्यादा ज्लिवा抗ो भी दोस्तों घृवरी निकाल अगर आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे वीडियो को लाइक कर लेना शेयर कर लेना तो आज के लिए बस इतना ही थैंक यू बाइ बाइ